Hello everyone, स्वागत आप सभी का आपके अपनी YouTube चैनल पर इच्छा Halt 247 में दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं हम JSCCGL को target कर रहे हैं और JSCCGL के paper 2 में अगर आपने original language के अंदर खोर्ठा लिया है और खोर्ठा लेकर आप अपनी तयारी को कर रहे हैं तो यहाँ पर खोर्ठा के पूरी तयारी 100% free वो भी बिल्कुल सांदार तरीके से आप लोगों को कराई जा रही है यहाँ पर खोर्ठा के हर एक section चाहे वह पद्दे संग्रा हो, चाहे गद्दे संग्रा हो, नाटक हो साहित्ति की अन्यविदाएं अभी हम लोग कर रहे हैं और इसे पूरा cover करेंगे और चाहे खोर्ठा का व्याकरन हो, सबको बहुत अच्छे तरीके से cover करते हुए, इसके mcq लगाते हुए तो अभी बहुत ज्यादा हम लोग mcq नहीं लगा रहे हैं, बस आप ये देखे कि हमसे वो mcq हो रहे हैं या नहीं जैसा ही हमारा syllabus cover हो जाएगा, जैसा कि मैंने आपको बताया है, 45 days, तो 45 days के अंदर ही पूरा syllabus हम cover करेंगे और एक-एक syllabus पर बात करते हुए, और उसके बाद जब mcq लगाएंगे, तो वहाँ पर हम बहुत ज्यादा question करेंगे, बहुत ज्यादा set लगाएंगे, full length test भी करेंगे, 100 question का exam से पहले हम लोग exam conduct करेंगे, वो भी 20-30 live test आप लोगों के लिए बहुत अच्छे तरीके से conduct कर अगर आप हमारे साथ बने हुए हैं, तो बिल्कुल निश्चिंत रहें, चाहे paper 1 हो, चाहे paper 2 हो, चाहे paper 3 का कोई भी section हो, हम लोग उसके बारे में अच्छे तरह से बात कर रहे हैं, उसके strategy पर बात कर रहे हैं, उसका एक अचूक रननीनीती पर बात कर रहे हैं, अगर आप हमारे साथ बने हुए हैं, तो बिल्कुल आप निश्चिंत होकर आपके वल अपनी तयारी पर ध्यान दे, और कोई भी confusion में ना रहें, किसी भी प्रकार का दुबिदा मन में ना पाले, क्योंकि उससे क्या होगा, आपका पढ़ाई और आपका जो तयारी है, उसका थोड़ा सा पेस कम हो जाएगा दोस्तों, तो सब कुछ आप हमारे उपर छोड़ दीजिए और आपके वल अपनी तयारी करें, दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना बिल्कुल नहीं बुलिएगा, क्योंकि आपके उसके बारे में देखा कि यहां जो संस्मरन होता है, वह क्या होता है, उसमें कि मतलग क्या लिखा जाता है, किसके मेमोरी के बारे में, जब की का दिहान्त हो जाता है, तब संस्मरन लिखा जाता है, तो यह दो जो संस्मरन है कि इनके द्वारा लिखा गया, यह भी हमने बा आत्रा विरितान्त होगा तब जाकर के हम जीवनी पढ़ेंगे तो इस प्रकार से मैंने आपको कल बता दिया था कि कैसे कैसे क्या करना है इसके MCQ लगाते चलेंगे थोड़ा थोड़ा और उसके बाद जब पूरा कवर हो जाएगा फिर आपको जो सेट लगाएंगे तब आप क्या पढ़ा है उसके बाद देखिए अभी जो खोर्था निबंद के बहुत सारे हमारे साथी हैं जो कह रहे हैं कि सर खोर्था निबंद में छे नम्मर का जो निबंद है वह बच गया है तो आज या कल आपको वह भी मैं करवा दूँगा आप उसे जाकर के बिलकुल देख के द्वारा लिखा गया तो सांती भारत जी के द्वारा लिखा गया है अगर आपसे यहाँ पर पूछा जाएगा कि सांती भारत क्योंकि लेकट के परेशे तो हम जिवनी भी करेंगे बहुत डिटेल में लेकिन आपको यह मैंने कल बताया था कि सांती भारत जी का जो जन्म है वह 6 अप्रील 6 अप्रील कब हुआ था 1965 को इनका जन्म हुआ है कहाँ पर तो बोकारो के बोकारो के कहाँ पर तो चौफांद गाउं में इनका जन्म हुआ इनकी माता का नाम क्या था रतनी और पिता जी का नाम इनका क्या था माता का नाम रतनी था रतनी और पिता जी का नाम क्या है तो कुझू महतो क्या है कुझू महतो तो यह हमने देखा था कल ठीक है अब देखते हैं इसके बाद कि इक कैसन रचना लागे यानिकि यह जो कार की रसना है कहानी है लेख है क्या बोलते हैं लेख है कोई निबंध है या फिर संस्बरन है तो संस्बरन है ठीक है उसके बाद देखे लेखक बुर्वा अड़ा अखाईबूर के करा कहल गेल है देखे लेखक बुर्वा अड़ा अखाईबूर मतलब बुर्वा अड़ा का जो मैंने कहा था कि खुर्टा सहित्य का जो एक बिसाल ब्रिक्ष रूपी स्री निवास पानूरी जी उसी को बरगत के पेड़ से कंपेर किया गिया है तो यह है स्री निवास पानूरी जी और यह किस के द्वारा कहा गिया था सांती भारत जी के द्वारा किन के द्वारा सांत तो हम लोगों ने कल सांती भारत जी के बारे में किया है, अगर आप ने नहीं देखा है, तो जा कर करके जरूर देखे उसे. MCQ में यह हमारा दावा है यह गारंटी है कि आप अगर अच्छे से पढ़ते हैं अच्छे से सुनते हैं तो आप किसी भी MCQ में नहीं फसेंगे तो 1985 दिसंबर में इनका यह पहली बार किनके साथ गये थे तो देख लिजे लेखक ककर संगे बुरवार डगेल रहा तो सिवनात परमानिक बंसी लाल बंसी या ए और भी दोनों के कुरो संगे नहीं तो सिवनात परमानिक और बंसी लाल बंसी और लेखक स्री जो सांती भारत हैं वो तीनों क्या लेकर के गये थे तो किस कविता संग्रह का पांडू लिपी लेकर के गये थे तो रूसल पुटूस जो कविता संग्रह है उसका पांडू लिपी लेकर के उनको छपवाने के लिए बुरवार डगे थे और वही पर उनसे उनका मिलने के लिए स्री निवा एक बहुत ही बड़ा बरगत का पेड़ साहित्य का एक बहुत बिसाल ब्रिक्षे खतम हो गया, और खोर्ठा साहित्य टूर अनात हो गया, आपने सुना था न कवी संस्परन को, अब अगला जो है, स्री निवास पानूरी जी को किस उपनाम से जाना जाता है, दोस्तों आपको बिस्वनाद दस्वंधी जी को राज कहा जाता है, सब कुछ आपको पता है, तो यहाँ पर स्री निवास पानूरी जी को इस संस्मरन में भी जिक्र हुआ है, कभी जी, क्या कहा जाता है, कभी जी, अब देखिए अगला है, उड़ गलक फुलवा, और रह गलक बांस, इसका क्या मिनिंग था, उड़ गलक फुलवा, फुलवा किसको कहा जाता है, फूल की सुगंद जो है, सहित्य में, सहित्य जगत में बिखेरने वाले राधा क्रिस्ट जी, उनका दिहान तो हो गया है, उनके मृत्य तो हो गयी है, लेकिन उनके द्वारा जो फैलाया गया एक वो अभी तक भी यहां पर हमें देता है, मतलब उसके सुगंद से, खोर्टा साहित, या पिर जो साहित्य कर्म है, वो अभी भी सुगंदी थोरा यही है, उड़ गलक फुलवा, रह गलक बांस, अच्छा, यह किसके द्वारा लिखा गया संस्मरन है, उड़ गलक फुलवा, उप नाम क्या है, जंगली है, और यहां जो संस्मरन है, उड़ गलक फुलवा, रह गलक बांस, यह किन के द्वारा लिखा गया है, तो जंगली जी के द्वारा लिखा गया है, इनका जन्मस्थान, आपको कल मैंने बताया था, चेटर, चेटर, रामगड, कहां? चेटर, रा उड़ गलक फुलवा, रह गलक बांस, तो एक संस्मरन है, ठीक है, किनके द्वारा लिखा गया, उड़ गलक फुलवा, तो गोविंद मतो जी, जिनका उपनाम जंगली जी है, ठीक है, अब देखे, इस संस्मरने का कर संस्मरन लिखल गेल है, किनका, तो राधा कृष्ण ज और इसमें हमने बात किया है वहीं पर देखे लेखक मैट्रिक कलास में राधा कृष्ण जी के लिखा हुआ कौन कहानी को पढ़े थे तो राम लीला ठीक है हम लोगों ने देखा था कि मैट्रिक में जब वो थे तो राम लीला पढ़े थे और उसके बाद इंसे मिलने की इनको अगाद इच्छा होने लगती है अब देखिए कॉलेज पढ़ाईत पहर राधा कुलेज में पढ़ते टाइम जो महतो जी है जंगली जी वह राधा कुलेज पढ़ाईत पहर राधा कुलेज में पढ़ते टाइम जो महतो जी है जंगली जी वह राधा कुलेज जी का जो उपन तो इनका कौन सा कविता आदिवासी पत्रिका जिनके की संपादक कौन थे राधा किरिस्न जी थे उनके पत्रिका में उनका कौन सा कविता छपा था तो यह कविता था एगो मेरा है यही कलाम अगला देखिए लेखक के कौन साध पूरा नाय हुआ है देखिए लेखक के इच् इच्छा रही, धरी की धरी रहा जाती है, क्योंकि इससे पहले ही वह जो राधा क्रश्न जी है, उनकी chin मृत्ति हो जाती है, तो देखें, लेखक का साद की लिएफ़गा नहीं होता है, तो तो क्योंकि राधा क्रश्न जी जो है, वह उनका देहान्त हो जाता है, ठीक है यानि कि रसका, रईसका और पुटूस और पालू ऐसा करके है ठीक है तो दोनों सब्द चित्रों को एक ही क्लास में कवर कर देंगे फिर उसके बाद बचेगा क्या यात्रावरितान ठीक है तो यात्रावरितान देखे दोस्तों अलग-अलग बुक में यह सब छपा गिया है आपको यहाँ पर हम PDF फ्रमेट में आपको प्रोवाइड करवा देंगे आप अगर Telegram चानल से नहीं जुने हैं तो Telegram चानल का टेलीग्राम पर PDF डाल दूँगा आप वहां से टेलीग्राम ले लिजिएगा टेलीग्राम से PDF डाउनलोड करके पढ़ाई किजिएगा और इसके बाद जब हम सेट लगाएंगे तो आप बिलकुल अपने आपको ऐसा फिल करेंगे कि जो खोठा में 100 में 100 करने लायक हम लोग ह हो गए है जब हम लोग सेट लगाएंगे तब तो अगर आप चैनल पर नए है तो बिलकुल चैनल से जुड़िए और चैनल को सपोर्ट कीजिए दोस्तों क्योंकि चैनल को आप सपोर्ट करेंगे आपके सपोर्ट और आपके प्यार से ही हमें मेहनत करने की मोटिवेशन मिल अगले वीडियो में इसी तरह की कुछ खास वीडियो में